Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com. और आज का अपना जो टॉपिक है वो ये है कि हमें Large Cap में काम करना चाहिए, Mid Cap में करना चाहिए या Small Cap में करना चाहिए या फिर माइक्रो कैप भी हम लोग देख सकते हैं। क्योंकि ये सब्जेक्ट आज इसलिए आया है क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं इस बात को रीड कर रहा हूँ कमेंट बॉक्स में कि vivek भाई पहले आप बिग साइज कंपनीज को चूज करते थे एनालिसिस के लिए, आजकल आप छोटी-छोटी कंपनीज को भी एनालाइज करने लगे हो, आप भी बाकी यूट्यूबर जैसे हो गए हो और आप भी Small Cap की तरफ बढ़ने लगे हो। तो देखो यहाँ पर दो तीन पॉइंट्स हैं। एक तो पॉइंट ये है कि क्या मैं बाकी यूट्यूबर जैसा हो गया हूँ? तो देखो यहाँ पर कोई कंपैरिजन नहीं है किसी भी यूट्यूबर का किसी भी यूट्यूबर से। वो अपने हिसाब से एनालाइज करते हैं, मैं अपने हिसाब से एनालाइज करता हूँ। यहाँ पर किसी को भी ना तो बड़ा बताने की जरूरत है और ना ही किसी को छोटा बताने की जरूरत है, क्योंकि सबका अपना अपना स्किल सेट है, सब अपने तरीके से ट्रेड करते हैं, सबका अपना लाइफ का एक्सपीरियंस है। सेकंड पॉइंट ये है कि पहले मैं बिग साइज कंपनीज को एनालाइज करता था, अभी मैं Small Cap कंपनीज को एनालाइज करता हूँ। तो ये बात गलत है, ऐसा है नहीं। अगर आप मेरी पुरानी वीडियोस जाकर देखोगे तो मैंने बहुत टाइम पहले एक्विटास भी एनालाइज किया था, मैंने बहुत टाइम पहले ऑल स्मॉल साइज जो पीएसयू बैंक्स हैं वो भी मैंने एनालाइज किए थे। उससे पहले मैंने एक बार टाइम टेक्नोप्लास्ट भी एनालाइज किया था एंड स्पेशली टाइम टेक्नोप्लास्ट का मुझे याद है क्योंकि उसमें प्रमोटर्स की कुछ होल्डिंग प्लेजिंग में थी, तो उसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स आते थे, लेकिन अभी उसके ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क नहीं आएगा क्योंकि वो वहां से डबल हो गया पिछले छह महीने में। सेम ही चीज एक्विटास में है। एक्विटास भी जब एनालाइज किया था तो 49 समथिंग रुपीज का था, अभी वो 80 प्लस चलता है और 100 से ऊपर जा चुका था एक बार, तो उसके ऊपर भी कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है। सेम ही चीज टाटा स्टील बीएसएल का है। टाटा स्टील बीएसएल अगर आपको याद हो तो एक महीने पहले ही उसको एनालाइज किया था, तब वो 50 रुपीज के आसपास वो भी था, अभी वो 100 है। तो आ, वो भी आ, सेम ही सीन है कि vivek भाई आप स्मॉल Small Cap कंपनीज को निकाल कर ले, लाकर लेकर आने लगे और बिग साइज से आपका ध्यान हट गया है। तो यहाँ पर ध्यान हटने ना हटने की कोई बात नहीं होती है, स्टॉक मार्केट है, यहाँ पर कभी भी जिद काम नहीं करती, हमें इस चीज को समझने की जरूरत है। यहाँ पर जो लोग जिद्दी होते हैं वो लोग सीरियसली पैसा उतना नहीं कमा पाते जितना एक्चुअल में अगर मार्केट के पोटेंशियल को ध्यान में रखते हुए या मार्केट में ये चीज ध्यान में रखते हुए कि अपॉर्चुनिटी कहां पर है, अगर उस चीज पर पैसे लगाए जाएं तो ज्यादा पैसे बनते हैं। जैसे मैंने अभी हाल फिलहाल में एक वीडियो बनाई थी जेपी पावर को लेकर, तो जेपी पावर को लेकर काफी लोगों का सेम क्वेश्चन आया कि vivek भाई again you are going with the small cap, what what is happened with you. देखो मुझे कुछ नहीं हुआ है, मुझे तो जहां अपॉर्चुनिटी नजर आती है ना मैं वहां दांव लगाता हूं। मैं बाई कास्ट भी बनिया हूं और आ, मैं बिजनेस से भी बनिया हूं, तो मुझे तो जहां पैसा नजर आता है मैं वहां जाता हूं और इसमें अच्छा बुरा कुछ नहीं होता। आप एक चीज बताओ, अगर कोई चीज मार्केट में बारह रुपए की बिक सकती है और मुझे आठ रुपए की मिल रही है तो मैं उसको क्यों नहीं खरीदूं? मुझे पता है after six months it will give me much more return. और जहां तक जेपी पावर की Small Cap की बात है ना या माइक्रो कैप की बात है, कंपनी के पास 10,000 करोड़ रुपीस अपने हैं और पूरी कंपनी सिर्फ 2,000 करोड़ की मिल रही है। यहां से फाइव टाइम्स का सीधा सीधा स्कोप है। सेकंड पॉइंट ये है, अगर आप उस वीडियो को दोबारा जाकर देखोगे तो ये चीज पता चल जाएगी वहां पर कि जो कंपनी के रीजंस थे ना नीचे आने के, जो कंपनी के बेकार होने के रीजंस थे या नेट प्रॉफिटेबिलिटी के बेकार होने के रीजन थे, वो सारे रीजंस खत्म हो रहे हैं, कंपनी वापस से अच्छी हो रही है। इवन अभी एक, अभी मेरे ख्याल से एक महीने पहले की बात है, फर्स्ट अप्रैल या सेकंड अप्रैल की बात है, तब एक न्यूज़ आई थी कि जेपी पावर ने, जयप्रकाश पावर वेंचर्स पूरा नाम है इसका, जेपी पावर ने अपने 300-400 करोड़ के लोन को प्रीपे किया है, यानी कि अभी ड्यू डेट आई नहीं थी, उन्होंने प्रीपे किया है। तो यहां पर जब मैनेजमेंट को कोई बात समझ में आ जाए ना, तो वहां पर सारे रेस्क्यू प्लान्स स्टार्ट हो जाते हैं अप्लाई होने। तो सेम चीज है, टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस कौन अपने कैसे जाने देगा अगर उनको पता चल गया कि ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीस की एसेट्स थी, उसमें से टेन थाउजेंड करोड़ की एसेट्स को बेच दो, बची हुई टेन थाउजेंड एसेट्स करोड़ की जो एसेट्स हैं उनकी इनकम से हम बचा हुआ लोन रिपे कर देंगे, सब कुछ वापस से रिवाइव हो जाएगा। जब ये सब चीजें वापस से नजर आने लगे ना, तो उन चीजों को नजरअंदाज करना नहीं चाहिए। ऐसी हमारा मकसद क्या है स्टॉक मार्केट में आने का? हमारा मकसद है स्टॉक मार्केट में आने का सोचे समझे तरीके से मार्केट में पैसे लगाना। देखो, इन्वेस्टर जो लोग अपने आप को कहते हैं ना, इन्वेस्टर एक्चुअल में सिर्फ और सिर्फ प्रमोटर्स होते हैं, बाकी लोग इन्वेस्टर्स होते नहीं हैं। या तो जो प्रमोटर्स होते हैं वो इन्वेस्टर्स होते हैं, या जो प्रमोटर के तरीके से इन्वेस्ट करके लगातार अगले दस साल के लिए पंद्रह साल के लिए भूल जाते हैं ना, वो लोग इन्वेस्टर होते हैं। जो लोग अपने आप को तीन साल इन्वेस्ट मीन्स तीन साल की होल्डिंग के लिए, टू ईयर्स की होल्डिंग के लिए, वन ईयर की होल्डिंग के लिए अपने आप को इन्वेस्टर समझते हैं, वो एक्चुअल में एक गलत फहमी में है, वो लोग इन्वेस्टर्स नहीं है, वो लोग ट्रेडर ही हैं। Anything which we are buying today on the basis of share price and we are selling after a few months or few years, we are a trader, we are not investor. Investor का मतलब होता है बिजनेस को देखकर कंपनी में पैसे लगाए जाएं और जब तक बिजनेस चल रहा है ना, और जब तक बिजनेस ठीक चल रहा है तब तक उस कंपनी में लगे रहें, irrespective of the share price. वो शेयर प्राइस की मूवमेंट को कभी ध्यान भी नहीं देते और उनको फर्क भी नहीं पड़ता। तो यहां पर Small Cap, Mid Cap या Large Cap कहां पैसा लगाना चाहिए? जहां पर पैसे बनते नजर आए सेफ्टी के हिसाब से वहां पैसा लगाना चाहिए। जिस तरह के हम लोग ट्रेडर्स हैं ना कि buying today and selling after three months, four months, six months, इस तरह के जो ट्रेडर्स होते हैं, इस तरह के ट्रेडर्स को स्पेकुलेटर्स कहते हैं। एंड यहाँ पर दो वर्ड्स होते हैं, एक वर्ड होता है जुआ, एक होता है सट्टा। और जुए को इंग्लिश में कहते हैं गैम्बलिंग और सट्टे को इंग्लिश में कहते हैं स्पेकुलेशन। गैम्बलिंग एंड स्पेकुलेशन में एक डिफरेंस होता है, गैम्बलिंग में हमें कुछ नहीं पता होता कि क्या होने वाला है, और जो स्पेकुलेशन होती है ना, स्पेकुलेशन होता है एक कैलकुलेशन बेस्ड रिस्क लेना। और कैलकुलेशन बेस्ड यहाँ पर रिस्क लेने से मतलब क्या है, that we have seen that company is repaying their debt, और वो कंपनी सब कुछ अच्छा कर रही है। पहले इतना सारा डेट था, अभी वो हाफ रह गया, हाफ से भी कम हो गया है। जैसे जैसे जहां जहां से भी इनकम आती जा रही है उससे बचा हुआ लोन भी रिपे करते जा रहे हैं, कंपनी नेट प्रॉफिट में आ गई है, वापस से क्वार्टरली प्रॉफिट्स नंबर्स नजर आने लगे हैं। तो यही तो एक तरीके होता है। उसके बाद भी वन फिफ्थ पर पड़ी है। एक्चुअल में इनकी जो खबरें आनी नजर आएंगी ना, जो सबको नजर आएंगी, वो नजर आएंगी जब ये वापस से टेन थाउजेंड करोड़ पर कंपनी पहुंच जाएगी, जब ये टू थाउजेंड करोड़ पे है, उसके बाद बहुत सारे एनालिस्ट इसके ऊपर रिपोर्ट लिखेंगे that it will make a life time high, it will make that, it will make that, और उसके बाद जब नजर आएगा ना कि नीचे कहाँ से ऊपर तक आ गया है शेयर, तब पता। तो ये चीज़ें डिफरेंट हैं। हमें करना क्या है, हमें इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि कंपनी बड़ी है या छोटी है। अगर वो हिंदुस्तान यूनिलीवर है या फिर जेपी पावर है या फिर वो यस बैंक है या फिर वो दूसरी कोई कंपनी है। मैं यहाँ पर क्या चीज़ कह रहा हूँ, यस बैंक का इस प्राइस पर अच्छा नजर आता है, लेकिन जब 400 था और जब इसमें प्रॉब्लम्स थी तब अच्छा नजर नहीं आता था। सेम चीज जेपी पावर है, जेपी पावर अभी अच्छा नजर आता है जब 10,000 करोड़ रुपीस की एसेट्स हैं कंपनी के पास, मींस जो अपना पैसा है एंड कंपनी 2,000 करोड़ पर ट्रेड कर रही है, ये तब अच्छा नजर आता है। लेकिन तब अच्छा नहीं था जब 10,000 करोड़ तो अपने थे और कंपनी का पूरे के पूरे का प्राइस 50,000 करोड़ था, ये कंपनी तब अच्छी नहीं थी। तो यहां पर हमें इस चीज को समझने की जरूरत है कि चीजें अपने फेवर में क्यों हैं, अब क्यों हैं और पहले क्यों नहीं थी। यहां पर ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि कंपनी की एक्चुअल वर्थ कितनी है और आगे चल के कंपनी अच्छी होएगी या यहां से बेकार होएगी। आप एक चीज ध्यान रखना, एनालिसिस में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब हम Small Cap या Mid Cap की तरफ जाते हैं कि गोइंग फॉरवर्ड जब अगले क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे तो वो रिजल्ट्स अच्छे होंगे या बेकार होंगे। जब कंपनी प्रॉब्लम में फंसती जा रही हो ना और कंपनी ज्यादा से ज्यादा लोन पे करती जा रही हो तो वहां पर यह प्रॉब्लम होती है। जैसे टाटा मोटर्स की अगर मैं आपको एक अभी का डेटा बताऊं तो लेटेस्ट जो नंबर्स हैं, जो लेटेस्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स आए थे, उन रिजल्ट्स में अगर आप देखोगे क्वार्टरली जो profit and loss statement publish करती है कंपनी, उसमें उन्होंने हाईएस्ट एवर इंटरेस्ट पे किया है, हाईएस्ट एवर इंटरेस्ट पे किया है। अगर कंपनी अच्छा कर रही है और बहुत अच्छा कर रही है तो वो चीजें प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में एंड बैलेंस शीट में नजर आनी चाहिए। खासतौर से जिस कंपनी के ऊपर बहुत ज्यादा डेट होता है ना, अगर वो डेट बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, एवरी क्वार्टर उस कंपनी का इंटरेस्ट का जो पेमेंट है वो इंक्रीज होता जा रहा है, तो वो जितनी मर्जी सस्ती हो जाए उसको टच नहीं करना चाहिए। हमें उस तरह की कंपनीज को तब छेड़ना चाहिए जब इंटरेस्ट की जो कॉस्टिंग है ना क्वार्टरली नंबर्स में वो कम होनी शुरू हो जाए और बैलेंस शीट अच्छी होनी शुरू हो जाए। यहां पर रिकवरी दिखनी चाहिए, यहां पर रिकवरी दिखनी चाहिए। अगर किसी, अगर कोई बंदा अगर बहुत बड़ा स्पोर्टमैन है लेकिन वो बेड पर पड़ा हुआ है और उसकी हालत दिन पर दिन कम होती जा रही है ना और उसकी वैल्यू कम होती जा रही है, तो तब तक उसको टच नहीं करना चाहिए। सबसे पहले हमें देखना चाहिए कि वो रिकवरी होनी शुरू हुई क्या, वो बेड पे से उठ के पहले चलने लायक तो हो, उसके बाद में हल्की सी एक्सरसाइज करने लायक तो हो, और जब वो रिकवरी नजर आ जाए कि हाँ अब ये स्वस्थ हो जाएगा, तब उसके ऊपर चाहे चार रुपए महंगी बैट लगा दो, उसके ऊपर बैट लगाना तब बनता, उससे पहले नहीं बनता। जब मैं जेपी पावर की बात कर रहा हूं ना, मैं बहुत जल्दी आपके सामने रिलायंस पावर का भी आपको एक बार एनालिसिस लेकर आऊंगा। सेम स्टोरी है वहां पर भी, वहां पर भी पैसे पड़े हुए हैं। जैसे सेम स्टोरी थी जब मैंने आपसे पांच महीने पहले पीएसयू बैंक्स की वीडियो बनाई थी कि सारे के सारे सस्ते रेट पर पड़े हुए हैं, सारी बैड न्यूज आ रही है, लेकिन वहां से सारे के सारे शेयर प्राइस फिफ्टी परसेंट अप है। अगर आपको देखना है तो वापस से दोबारा से वीडियो देखना, तब इस चीज का थोड़ा सा आइडिया लगेगा। और अभी भी अगर बात करें कि क्या मैं Mid Cap शेयर से लेकर आता हूं, क्या मैं Large Cap शेयर से लेकर आता हूं, हमेशा लेकर आता हूं। अभी मैं कुछ टाइम पहले ग्लैक्सो फार्मा लेकर आया था, उससे पहले मैं एबट भी लेकर आया था, उससे पहले मैं एस्ट्राजेनेका भी लेकर आया था।
और आ, अभी उससे पहले मैं फिर रिलायंस भी लेकर आया था। Mid cap, small cap और Large Cap, इससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। वैल्यू क्या है, कहाँ पैसा है, कहाँ नहीं है, उसी से फर्क पड़ता है। जैसे मैं एक वीडियो लेकर आया था फाइव पैसा डॉट कॉम, हर किसी को लगा था vivek भाई पिछले चार साल से एक कंपनी लॉस मीन्स लॉस पोस्ट कर रही है एवरी क्वार्टर, ये सारे सारे सब कुछ बेकार ही है, how can you make this video इतनी छोटी कंपनी की। आपको पता है मैंने उसमें लिखा हुआ था eighty percent gain in six month, seventy percent gain already आ चुका है, अभी एक ही महीना हुआ है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आ, तो ये चीज़ें यहाँ पर अपॉर्चुनिटी होती है, इस चीज़ में जिद कुछ नहीं होती। स्टॉक मार्केट में जिद करने वाले कभी सक्सेसफुल नहीं होते। अगर जिद करने वाले सक्सेसफुल होते और अगर Small Cap में पैसा नहीं होता, अगर अपॉर्चुनिटी अच्छी होती, तो राकेश झुनझुनवाला जी ने जितने भी स्टॉक्स अपने टाइम पर खरीदे हैं ना, जो आज की डेट में Large Cap हैं, वो सारे के सारे उस टाइम पर ही खरीदे हैं जब वो बिल्कुल ज़मीन पर पड़े हुए थे और वहीं से वो सारे के सारे उठे। तो यहाँ पर वर्थ देखनी है। अगर चार रुपये की चीज़ है हमें एक रुपये में मिल रही है, और हमें इस चीज़ का जो ये पॉइंट है ना, यहाँ पर एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगर फोर रुपीज की चीज है और वन रुपी में हमें मिल रही है तो हमें उसको तब खरीदना चाहिए जब ये कंडीशन साथ में पूरी हो जाए कि यहां से कंपनी के अच्छा होने के संकेत हैं, अच्छे होने के इंडिकेशन हैं, और वो इंडिकेशन सिर्फ बातों में नहीं है, वो बैलेंस शीट में नजर आने चाहिए, वो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में नजर आने चाहिए, वो क्वार्टरली रिजल्ट्स में नजर आने चाहिए। जब वो चीजें क्वार्टरली रिजल्ट्स में, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में और आ, बाकी बिजनेस एनालिसिस के बेस पर नजर आते हैं ना, और वन फोर्थ पर हमें चीज मिल रही होती है, अगर उसको छोड़ते हैं तो उसको कोई समझदारी नहीं कहते, मेरे हिसाब से समझदारी नहीं कहते। कोई जिद की जरूरत नहीं है, जहां पैसा है वहां हाथ लगाओ, लेकिन अपनी कंडीशंस पूरी होनी चाहिए। सुनी सुनाई बातों पर नहीं जाना है, बैलेंस शीट में दिखना चाहिए, balance sheet and profit and loss statement में डिफरेंस दिखना चाहिए, इंप्रूवमेंट दिखनी चाहिए, तब बात मानेंगे। इसको आप ऐसे ही मान के चलो कि अगर कोई वापस से एग्जाम्पल है, स्पोर्टमैन है, अगर वो बीमार था, खड़ा हो गया है, तो जिस दिन वो पांच किलोमीटर की वॉक कर लेगा और पांच किलोमीटर की रनिंग कर लेगा, वापस से पुशअप करने शुरू कर देगा, एवर इंक्रीजिंग पुशअप करने शुरू कर देगा, उस टाइम नहीं खरीदोगे तो कब खरीदोगे? मीन्स उसके बाद जब स्पॉन्सरशिप के लिए बड़े बड़े ऑफर आ जाएंगे तब तो वो तब वो हाथ नहीं आने वाला, तो वो बहुत महंगा हो जाएगा। टाइम होता है जब स्पॉन्सरशिप के लिए कोई नहीं आया है and you are seeing the difference that there is a recovery. तो कल फिर मिलेंगे एक वीडियो के साथ। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और समझदारी से ट्रेड करना है, हमें यहाँ पर बच्चा नहीं बनना है। Thank you so much, have a nice day.